आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अब से कुछ देर बाद स्व सहायता समूहों की महिलाओं से संवाद करेंगे। मुख्यमंत्री निवास पर आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश के विभिन्न जिलों की लगभग तीन सौ समूह सदस्य बहनें शामिल होंगी। श्री चौहान समूहों को लगभग दो सौ करोड़ रुपए के बैंक ऋण राशि का वितरण भी करेंगे। राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों की निर्धन महिलाओं को स्व सहायता समूहों से जोड़कर उनका सामाजिक और आर्थिक सशक्तिकरण किया जा रहा है। प्रदेश के पैंतालीस हजार गांवों में लगभग तीन लाख चौरासी हजार स्व सहायता समूहों का गठन किया गया है। इन समूहों से लगभग तैंतालीस लाख परिवार जुड़े हैं। पंचायत राज संस्थाओं में स्व सहायता समूहों की इतनी बड़ी भागीदारी पहली बार देखने को मिली है। राज्य सरकार ने स्व सहायता समूहों को पर्याप्त बैंक ऋण दिलवाने की व्यवस्था भी की है। समूहों के उत्पादों के क्रय विक्रय के लिए आजीविका मार्ट पोर्टल बनाया गया है। इन समूहों के लगभग छह हजार सात सौ उत्पाद अपलोड किए जा चुके हैं। पोर्टल से अब तक लगभग पांच सौ करोड़ रुपए का व्यवसाय समूह की महिलाओं ने किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन बाल सेवा योजना के हितग्राही बच्चों से सीधा संवाद किया। मुख्यमंत्री निवास पर आयोजित इस कार्यक्रम में प्रदेश के विभिन्न जिलों के लगभग दो सौ पचास बच्चे शामिल हुए। प्रदेश में कोविड के कारण अनाथ हुए बच्चों की सहायता के लिए शुरू की गई मुख्यमंत्री कोविड बाल सेवा योजना के हितग्राहियों को आर्थिक सहायता, निःशुल्क खाद्यान्न वितरण और शिक्षा संबंधी सहायता प्रदान की जा रही है। साथ ही ऐसे बच्चों को विभिन्न संगठनों और संस्थाओं द्वारा स्पॉन्सर भी किया जा रहा है। ये देश में अपनी तरह की अभिनव पहल है। बच्चों को समाज में पुनर्स्थापित करने के लिए नवीन मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना भी प्रारंभ की जा रही है। इसके अंतर्गत 18 साल से अधिक के बच्चों को व्यावसायिक प्रशिक्षण, इंटर्नशिप और कोचिंग में सहायता देने के लिए पांच हजार रुपये प्रतिमाह की सहायता भी दी जाएगी। आज अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस है। समाज के विकास में युवाओं के योगदान के सम्मान में अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस प्रत्येक वर्ष 12 अगस्त को मनाया जाता है। दुनिया भर में युवाओं के साथ होने वाले अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाना भी ये दिवस मनाने का उद्देश्य है। युवा न केवल कल के नेता हैं, बल्कि वे आज भी समाज में व्यापक बदलाव कर रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस का उद्देश्य इस संदेश का व्यापक प्रचार प्रसार करना है कि सतत विकास लक्ष्य हासिल करने के लिए सभी पीढ़ियों को कार्य करने की आवश्यकता है। इसका उद्देश्य ये सुनिश्चित करना भी है कि विकास की दौड़ से कोई भी व्यक्ति पीछे न छूटे। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस का विषय है विभिन्न पीढ़ियों के बीच एकजुटता, हर आयु वर्ग के लिए विश्व का निर्माण।
प्रदेश में रक्षाबंधन के दूसरे दिन आज भुजरिया उत्सव मनाया जा रहा है। प्राचीन परंपरा के अनुसार छोटे लोग एक दूसरे को भुजरिया देकर बड़ों से आशीर्वाद लेते हैं। वहीं बराबर वाले आपस में एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं। हमारे नर्मदापुरम संवाददाता ने बताया है कि इस दिन नर्मदा तटों पर श्रद्धालुओं द्वारा भुजरिया तोड़कर मां नर्मदा की जलधार में चढ़ाई जा रही है। शहर के सभी घाटों पर भुजरिया तोड़ी जा रही है। सबसे पहले मंदिरों में भगवान को भुजरिया अर्पित की गई। उसके बाद लोग एक दूसरे को भुजरिया प्रदान कर रहे हैं। शिवपुरी में आज भुजरिया मेले का आयोजन सिद्धेश्वर मंदिर के सामने स्थित भुजरिया तालाब पर किया जाता है। यहां पर स्थानीय लोगों के अलावा आसपास के ग्रामीण क्षेत्र से भी लोग भुजरिया पर्व मनाने के लिए आते हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के सभी संभागों में बारिश हुई। सबसे अधिक 22 सेंटीमीटर बारिश ब्यावरा में, जबकि अशोकनगर और बड़ा मलारा में 18 सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की गई। जबलपुर में रुक रुक कर बारिश का दौर जारी है। बारिश से कई स्थानों पर जल भराव होने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। मौसम केंद्र भोपाल ने आगामी 24 घंटों के दौरान राज्य के रीवा, चंबल, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल संभागों में कहीं कहीं भारी बारिश होने की आशंका जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सतना जिले के अमरपाटन में आजादी के पिचहत्तरवें अमृत महोत्सव के अंतर्गत हर घर तिरंगा अभियान के तहत शासकीय महाविद्यालय की छात्राओं द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई। हर घर तिरंगा अभियान के लिए टीकमगढ़ जिले में आंगनबाड़ी केंद्रों से निर्धारित दर पर तिरंगे उपलब्ध कराए जा रहे हैं। नर्मदापुरम जिले के सिवनी मालवा में किसान मोर्चा आजादी के अमृत महोत्सव के तहत 14 अगस्त को पिचहत्तर ट्रैक्टरों के साथ तिरंगा रैली निकालेगा। मध्यप्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के क्षेत्र के अंतर्गत कल तेरह अगस्त को नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। बैतूल जिले के बरबतपुर रेलवे स्टेशन पर पंचवली एक्सप्रेस आगामी सोलह अगस्त तक रुकेगी। आगर मालवा जिले में ग्राम तनोड़िया के पास पिपलिया नानाकार जोड़ पर उज्जैन झालावाड़ राष्ट्रीय राजमार्ग पांच सौ बावन जी पर एक कल एक सड़क दुर्घटना में एक महिला की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं दो लोग घायल हो गए। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।